और चलिए से बीच आपको अगली ख़बर बताते हैं बम की धमकी आखर साजिश किस की? और चलिए से बीच बड़ी ख़बर आपको बता दें विमानों को लेकर लगतार धमकियों का सिलसला थमने का नाम नहीं ले रहा है 24 घंटे में धमकियों का आखरा बड़ा है और चलिए साजिश किस की है? बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं विमानों को बम की धमकी का सिलसला लगतार जारी है एरलाइन्स को 11 धमकिया मिली है धमकिबाजों के टार्गेट पर यूके से जाने वाले विमान बताए जा रहे है ये बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं इसमें विस्तारा एरलाइन्स है इसमें एर इंडिया एरलाइन्स है 24 घंटे में विमानों को 54 धमकिया आई है क्या भारती एवेशन इंडिस्ट्री के खिलाब हो रही है साज़िश क्या बम की जूटी धमकियों से अर्थ विवस्ता को चोट पहुंचानी की साज़िश भारत के खिलाफ एक नई साज़िश का ताना वाना भुना जा रहा है इस वारी साज़िश भारत के नागनिकों के खिलाफ नहीं बल्कि देश के अर्थ विवस्ता की खिलाफ है दुनिया के तेजी से बढ़ती वार्ती एवियेशन इंडर्स्ट्री को नुकसान पहुंचाने के लिए विदेशी 30 पर एक नए तरीके का हाथ खंडा अपनाया जा रहा है हम ऐसा क्यों कह रहे हैं इसके पीछे पुक्ता वज़ा मजूद है पिछले 10 दिनों में 100 से ज़्यादा विमानों में बंकी धंकी मिल चुकी है एयरलाइन्स कमपनियों को मेल या सोशल मीडिया के जरिये धंकी दी जा रही है धंकी में बखायदा फ्लाइट का नंबर उसके रूट का जिक्र होता है जिसके बाद सभी फ्लाइट की एमजेंसी लेडने करवा कर चेकिंग की गई हाला कि धंकी वाली किसी भी फ्लाइट में कोई संदेख्ट चीज नहीं मिली है लेटिट भी एमेचे और एयरपोर्ट लेविल सेक्योरिटी ओफिसर सब को साथ में लेते हुई वो सारे निरने ले रहे हैं and they are working in that process जे ओफेंस जो है वो इन फ्लाइट वाले उस सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए उसमें सारे ओफेंस का लिस्ट किया गया है तो हम उसमें add करेंगे चो on ground या फिर एयरपोर्ट के पास भी जो flight है उसके ओपर भी ऐसे threats आते हैं तो उसको भी कैसे deal करना है, cognizable कैसे बनाना है उसको हम specifically add करेंगे तो in flight था अभी on ground को भी add करेंगे भले बंब की सभी धमक्या जूटी निकली हूँ लेकिन इसने एयरपोर्ट प्रिशासल, सुरक्षा एजेंसिया और सरकार के लिए सिरदर्द जरूर पैदा कर दिया वही इससे airlines कमपनियों को भारी चपत लग रही है तरसल अचानक plane का route बदल का ground पर उतारने से भारी आर्थिक नुकसान होता है प्लेन की चेकिंग, समान की जान, शुरूट डायवर्ट का अधिरिक्ट खर्च आता है यात्रियों को होटल में ठहराने और उन्हें मंजिल तक पहुचानी के लिए विवस्थात करनी पड़ती है दावा किया जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों से लगातार मिल रही बंग की फर्जी धंकिया मिलने से एयरलाइन्स कंपनियों को 200 करोड तक का नुकसान हो चुका है ये सारा खर्चा एविएशन इंडस्ट्री को चोड़ कर रहा है इस पूरी सांजश का ताना बाना विदेशी धर्ती से रचा जा रहा है सूत्रों के हवाले से खबर है कि इस पूरी सांजश के पीछे विदेश में चिपे दुश्मनों का हाथ हो सकता है पंकिय अधिकतर धंकिया कैनडा अमेरिका यूरोप के देशों से भेजे गई है फर्जी वीपेन बना कर उनसे भारती अवेशन कंपनियों को धंकिय दी जा रही है जी के आपका सकता है the cause which we are fighting for right now. So one of the idea that we want to propagate by changing these rules is once we catch hold of the perpetrator who is behind this, we want to put them in the no-fly list. तो भारत सरकार इस पर सक्त कदम यहां पर उठाने जा रही जिससे की इस तरीकी के हॉक्स कॉल पर जो लगा में वो लगाई जा सेगी.